अभी गुजरात पावागड की कथा में और परवणी की कथा में हमने कहा था बरानपूर की कथा में भी कहा था कि मंदिर में जो शिविलिंग होता है उस शिविलिंग के उपर जलाधारी होती है बोला था पर घर के अंदर जो शिविलिंग होता है उसमें जलाधारी की बद नहीं पड़े तो किसी ने प्रश्न किया गुरु जी यह बताओ कि मंदिर में जलाधारी लग जाती है संकर जी के उपर फिर घर के अंदर जलाधारी क्यों नहीं महत्वर रखती तो हमारा कहना है तुम लगाओ ना लगाओ तुमारी मर जी लगाओ तो भी ठीक ना लगा अपने दिल का भाव शिवजी से कहते हैं मंदिर में जो शिवलिंग होता है वो इस्थाई होता है घर में जो शिवलिंग होता है वो चलित होता है उठाया ठाली में रखा निला दिया बापिस रख दिया मंदिर में जलाधारी का होना जरूरी है और तुमारे घर में चलित शिवलिंग है नर्वदेश्वर है पारत का शिवलिंग है स्फाटिक का शिवलिंग है मारवल का शिवलिंग है पीतल का है कोई तांबे का है किसी किया जो शिवलिंग हो छोटा सा बड़ा सा जेसा भी हो उस वो हेसी से जुड़ा हुआ सम्भूश रेने पड़ी मैं आशिस साहू बेमे तरह 36 गड़ से हूँ कई वेटे हूँ आशिस जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने बहुत अच्छा प्रिश्न किया है उसके लिए देव अधी देव महादेव की करून आप पर बनी रहा है हमारे घर के मंदिर में ये वाला शिवलिंग है जिसका फोटो उनने लगाया है आप आस्ता चेनल पर देख सकते हैं या एलीडी पर देख सकते हैं इस शिवलिंग में समझ ही अब ज़रा ये शंकर जी का शिवलिंग है ये जलाधारी है उन्होंने पत्र में लिखा है कि हमारे गर के शिवलिंग में नंदी असोग संदरी वाली जगा पे चिपका बेठा है अच्छा हासो मती हु例ं तुमारी भी कई-कई के घर में ऐसा होगा कि यहाँ शिविलिंग है, यह जो सामने जगा है, यह जगा पर नंदी चिपका हुआ है, देखा है कि इन देखा है, बोलते जाओ जड़ा है, देखा है न, तो, अब प्रश्न देखिए उस बच्चे का, अब असुक सुन्दरी तुमां दिखती नहीं है, नंदी नंदी बेठा है, अब आप बताओ, हम असुक सुन्दरी को जल के से चड़ा, असुक सुन्दरी की जगा तो नंदी ने घेर लिये, क्या करा जाए, अब बहुत साउधानी से समझीएगा, बहुत ब्यान से, जिस शिवलिंग के सामने पत्थर पर या पीतल पर या चांदी पर नंदी परमानेंड चिपका रहता है, अशुक सुन्दरी वाली जगा पर, वहां सेवा की मूलता मानी गई, शिवलिंग से हटकर दूरी पर नंदी होता है, तो वो शंकर भगवान को ब्रहमन कराने के वो हमेशा सेवा के लिए तयान रहता है, अंतर है दोनों, दोनों में अंतर है, समझेगा इस चीछ के, एक ड्राइवर वो होता है, जिसको फोन लगाया जाता है, कहा है, क्यों क्या काम है, सियोर जाना है, और एक ड्राइवर वो हता है, गाड़ी में बेठा मिलेगा, उसको सुन्दरी वाली जगा पर जो शिवलिंग है वो इस्तान पर सेवा के लिए तक पर खड़ा हुआ मेरा नंदी और शिवलिंग तक पर खड़ा है कि अब ऐस को अभशन किया है इस प्रिशन में कि उजन कौंसे शिवलिंग की करना चाहिए तो बेटा साहू आसिस चतित गड़िया सबले बढ़िया तो आसिस साहू ध्यान रखें शिव महापुराण विदेश्वर सहीता कती है एक छोटा सा छोटा कंतर भी है और वो जलाधारी पर नहीं भी रखा है और उसको तुमने शिव मान लिया है वो शिव ही रहेगा मानो तो मैं गंगा मा हूँ ना मानो तो बेता आपके उपर आप क्या मान रहे है संकर जी के हाथ में कपाल चिता नंदी समझ गया कि शिव जी मोन क्यों है कह दिया बाबा अगर किसी जीव का शरीर एक बार गोदावरी के घाट पर पहुच जाता है और गोदावरी का मात्र जलका छीटा उस शरीर पर पढ़ जाता है तो कपाल किसी का भी हो या कितनी भी ब्रहमत्या लगी हो वो ब्रहमत्या से छूट जाता है शिव जी ने का गोदावरी? हाँ शंकर भगवान ने पूछा ये गोदावरी को ने तम नंदी ने गोदावरी की कथा कहना प्रयरम करी वो गोदावरी जिस गोदावरी ने महादेव आपके लिए निरंतर तब करा साधना करी अराधना करी गंगा, यमना, सरसती नरबदा जितनी भी पवित्र नदियां है वो सारी पवित्र नदियां गोदावरी को देखकर तब करना चालू करती है वो गोदावरी कोई साधरन नहीं है क्या करना चाहिए संकर भगवान उस नंदी से पूछना नंदी करा नंदी चल पड़ा चलते चलते जैसे जैसे गुदावरी के तरीब में आया नासिक की धरा पर पहुचा पंचवटी पर पहुचा और पहुचते से गुदावरी के सामने संकर भगवान को बिठा कर नंदी उजल हो गया जैसे नंदी गया बैसे संकर भगवान के हाथ में से कप कपाल नीचे गिर गया और भगवान शिव का नाम कपाल इश्वर महादेव पढ़ा घोड़ावी के घांट पर आजबी कपाल इश्वर महादेव का वर्णने आगर जो लोगने आपर महरास्थ के बेते होंगे कितने लोग बेटे जरात उठाए झाल झाल